हेलो फ्रेंड्स, वेरी गूट मॉर्निंग तो अल फ्यू, वेलकम तो माई ओफिशल यूटूब चैनल प्रशांच चित्रोवेदी टुटोरियल्स देखें, रिजनिंग एप्टिट्यूट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चेप्टर है, काउंटिंग ओफ फिगर्स यह छूट गया था, एक दो बच्चों ने मैसेज किया था, कि सर इसका भी वीडियो अप्लोड कर दिजिए यह बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसलिए इसका वीडियो अप्लोड कर रहा हूँ, अगर इंपॉर्टेंट नहीं होता है तो मैं इसका video upload नहीं करता यह हर exam में आपका पूछा जाता है और एक question इसका आता ही आता है non-verbal reasoning में ही आता ही है counting of figures आपको square दिया जाएगा उसमें पूछा जाएगा इसमें कितने squares है एक rectangle दिया जाएगा उसमें पूछा जाएगा इसमें कितने rectangles है triangles दिया जाएगा उसमें पूछा जाएगा कितने triangles है इस तरह के questions आते है तो इस video में हम लोग discuss करेंगे इसी topic पर और देखे क्या है जहां तक syllabus की बात है आप लोग बार-बार message करते है यह नहीं पढ़ा रहा है वो नहीं पढ़ा रहा है मैंने आपको बोल रखा है 5 सितंबर तक आपका syllabus complete हो जाएगा physics आपका चल रहा है numerical ability जैसे जैसे time मिलेगा मैं बीच-बीच में एक video upload करता जाऊँगा और जो आपको time बोला है मैंने आपसे बोला है कि मैं अगर वो complete कराऊँगा तो कराऊंगा आप patience रखिए एक दिन में सब कुछ नहीं होता है और जिनको पुराने videos नहीं मिल रहे है मेरा channel पर जाईए YouTube channel पर वहाँ पर उपर एक tab होगा playlist का playlist पर click करिए वहाँ पर आपको reasoning aptitude, physics, numerical ability और current affairs का playlist मिल जाएगा आप वहाँ पर सारे videos देख सकते है तो चलिए start करते हैं अपना आज का topic topic is counting of figures देखिए इसको किस तरह से solve करते हैं किस तरह के question आते हैं पहले तो कुछ basic types होते हैं square होता है, rectangle होता है और triangle होता है पहले तो वो समझ लेते हैं कि होता क्या है यह आपका एक square given है और इसके अंदर का ही सारे छोटे-छोटे squares हैं आपको यहाँ पर count करना है कि इसमें कितने squares है देखिए हमारा जो exam में जो type जितने type के question आते हैं वो एक आता है square दूसरा आता है हमारा rectangle और तीसरा आता है हमारा triangle सबसे ज़्यादा जो exam में पूछा जाता है वो पूछा जाता है triangle अब देखिए square में क्या होता है अगर आपका row और column same है यहाँ पर row कितनी है 1, 2, 3 column कितने है 1, 2, 3 अगर row और column same है तो आपको कुछ नहीं करना है इसको numbering कर दीजे 1, 2, 3 इसका square करके add कर दीजे यहाँ का हो गया total 14 मतलब कि इसके अंदर total 14 squares है अगर आप count करेंगे तो भी निकलेगा 14 देख लीजे कैसे 1, 2, 3 4, 5, 6 7, 8, 9 यह तो होगा हमारे 9 squares अब देखिए एक आपका यह square है 1, 2, 4, 5 वाला 10 हो गए एक आपका यह हो गया 11 ऐसे ही एक यह हो गया 4, 5, 7, 8 वाला कितने हो गया 12 5, 6, 8, 9 कितने हो गया 13 और एक यह बड़ा square पूरा total 14 ताइम बचाने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ता है हम लोग एक count नहीं करते है direct formula लगा दीजिए आपका answer आजाएगा अब जैसे suppose यह आपको दिया गया है इसमें आपका row भी 4 है और column भी 4 है तो इसमें पूछा गया है कितने squares हैं क्या करना आपको 1, 2, 3, 4 सब का square करके add कर दिए 1 का square प्लस 2 का square प्लस 3 का square प्लस 4 का square is equal to कितना आजाएगा आपका 14 and 16, 30 इसका मतलब है कि इसके अंदर 30 square से अगर आप count करेंगे तो भी 30 निकलेगा so direct उसको करने का तरीका यही है आपका answer फटाग से आजाएगा आप देखिए कभी कभी क्या होता है यहाँ पर तो row और column सेम दे दिया row और column अगर सेम नहीं होता है तब क्या करते है जैसे suppose आपको ये figure दिया हुआ है इसमें आप से पूछा गया है कि कितने squares है अब यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारा row कितना है 1, 2, 3 and 4 total rows है हमारी 4 column कितने 3 इसको करने का तरीका क्या होता है numbering करिए 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 बड़े वाले नंबर को यानि कि 4 को बड़े वाले नंबर से multiply करिए 4 into 3 इसके बाद एक एक नंबर कम करते जाएगी plus 4 में एक नंबर कम करेंगे 3, 3 में एक नंबर कम करेंगे 2, plus 3 में एक number कम करेंगे 2 2 में एक number कम करेंगे 1 PLUS 2 में एक number कम करेंगे आएगा 1 और 1 में एक number कम करेंगे आएगा 0 यह 0 हो जाएगा इसको अटा दीजे यह कितना हो गया 12 प्लस 6 प्लस 2 is equal to 20 यानि कि यहाँ पर हमारे 20 squares है ये तो बात हो गई हमारी squares की अब बात करते है rectangle की rectangle में क्या होता है इसमें आपको find करना है कितने rectangles है इसमें क्या करना होता है numbering करिए 1,2,3 इसको add करिए कितना है आपका 6 इसको add करिए कितना है आपका 6 दोनों का multiply कर दीजे 6 into 6 is equal to 36 याने कि इसमें 36 rectangles है देखिए एक square भी अपने आप में rectangle होता है जब आप पूरा total count करेंगे तो आपको 36 rectangles मिलेंगे दूसरा example ले लेते हैं यहाँ पर आपको column दिएगा है 4 और rows भी दी गई हैं आपको 4 क्या करेंगे 1, 2, 3, 4 add कर यह कितना आएगा 10 1, 2, 3, 4 add कर यह कितना आएगा 10 दोनों का multiply कर दीजे 10 into 10 is equal to 100 याने कि इसमें 100 rectangles हैं square समझ में आगया आपको rectangle समझ में आ गया अब बात कर लेते हैं triangle की अब देखे triangle में आपके 4 types होते हैं triangle में आपके जो question होते हैं 4 types के आते हैं एक एक type आपको यहाँ पर बताता जाऊंगा कैसे होता है और questions कैसे आते हैं पहले समझ दीजे कि क्या क्या होता है इसके बाद फिर मैं questions करा हूँगा देखे पहला तो आता है आपका ये ये है हमारा first type इस तरह का triangle आपको दिया जाएगा पूछा जाएगा इसमें कितने triangle हैं इसमें क्या करना होता आपको कुछ नहीं numbering कर दीजे 1 and 2 दोनों को add कर दीजे 1 plus 2 is equal to 3 जब आप यहाँ पर देखे clear एक आपका ये triangle है जिसमें लिखा हुआ है number 1 एक ये triangle है जिसमें लिखा हुआ number 2 और एक ये पूरा बड़ा होला triangle है तो total है यहाँ पर 3 ऐसे ही जब ये आएगा तो क्या करेंगे 1, 2, 3 कितना होगा 1 plus 2 plus 3 कितना होगा आपका 6 तो इसके अंदर 6 triangles है इसमें हमसे पूछा गया है इसमें बताना है कितने triangles है अब आप एक काउंट करेंगे बहुत time waste होगा क्या करिए numbering कर दीजे 1, 2, 3, 4, 5 add कर दीजे कितना हैगा 6, 4, 10, 15 इसका मतलब कि इसके अंदर 15 triangles है और देखे क्या हो जाता है कभी कभी क्या कर देते हैं यहाँ पर बीच में एक line ड्रॉ कर देते हैं अब पूछा जाता है कि कितने triangles हैं अब बताए कितने triangles तो जितने आपका triangle निकले numbering करिए जितने triangle निकले उसमें अगर यह दो पार्ट में यह जो हमारा triangle है यह दो पार्ट में डिवाइड हो गया एक पार यह अपर वाला एक पार यह लोवाला जितने triangle ने इसको दो से multiply कर दीजिए इसका मतलब total 30 triangles देखे एक और example से बता देता हूँ इसमें हमको बताना है कितने triangles हैं पहले तो numbering करिए 1,2,3,4 कितना हो गया हमारा total 10 triangles यानि कि 10 triangles हैं इसके अंदर 4 प्लस 3, 7 प्लस 2, 9 प्लस 1 is equal to 10 अब क्या कर देते हैं बीच बीच में lines ऐसे draw कर देते हैं अब देखे यह कितने part में break हो गया हमारा triangle एक, दो, तीन, चार जितने part में break हुआ उससे multiply कर दीजे is equal to 40 triangles ये SSC में आया हुआ question है ये चलिए ये होगा हमारा first type जान रखते रहिएगा first type हो चुगा है किस तरह का होता है सब जान रखेगा because अभी आगे question करेंगे तो उनमें इन सब की जरूरत पड़ेगी अब बात आती है हमारा second type अब देखे second type किस तरह को होता है अब देखे ये है हमारा second type इसमें आपको count करना है triangles कितने या आप बहुत आसानी से count कर सकते हैं कितने हैं 1, 2, 3, 4 और एक पूरा बड़ा वाला यानि कि 5 अब इसमें आपको बताना है कि इसमें कितने triangles हैं ये भी आप आसानी से count कर सकते हैं 1, 2, 3, 4 एक ये पूरा बड़ा वाला 5 5 हो गए 6, 7, 8 और एक ये पूरा 9 यानि कि यहाँ पर 9 triangles बड़ कभी कभी क्या होता है जब अंदर बहुत सारे triangles बने होते हैं तो आप कहां तक count करेंगे आपका time waste होगा उसको कैसे करते हैं देखिए इसमें आप से पूछा गया है कि इसमें बताना है हमको कि इसके अंदर कितने triangles है यह figure आपके सामने draw कर रहा हूँ मैं इसमें आपको बताना है कितने triangles अब देखिए फिर आप वही करेंगे एक एक count करेंगे time waste होगा तो क्या करना होता है जो बड़ा triangle होता है इसके अंदर जितने भी triangles हैं इन्टू 4 प्लस 1 कर दीजे देखिए पहले यह आला example देखिए अंदर कितने triangle है सिर्फ एक triangle है सो 1 इन्टू 4 प्लस 1 कितना है आपका 5 यहाँ पर देखिए अंदर कितने triangles है 1 एक यह triangle है और एक यह triangle है 2 ट्रेंगिल ही तो है 2 into 4 plus 1 कितना है आपका 9 अब यहाँ पर अंदर देखे कितने triangles है एक ये बड़ा वाला एक एक ये 2 और एक ये 3 तो क्या करेंगे 3 into 4 plus 1 13 इसका मतलब है कि इसमें total 13 triangles है तो आपको पूरा count करने ज़रत नहीं है direct ऐसे ही बता सकते हैं मान लिजा अंदर 5 triangles ये 4 triangles दे दी जाते है जैसे ये दिया गया है आपको अंदर हमारे कितने triangles है भी 2 एक ये 3 और एक और ये छोटा सा बना दिया 4 अब देखे यहाँ पर आपको बताना है कितने triangles हैं अब एक ए count करेंगे time consume होगा उससे better direct कर दीजे अंदर कितने triangles हैं एक दो तीन और चार चार ही तो triangles हैं अंदर so 4 into 4 plus 1 is equal to 17 so answer क्या आगया हमारा इसमें total कितने triangles हैं 17 triangles ये हो गया हमारा second type अब बात कर लेते हैं third type की अब देखे ये है हमारा third type इस तरह का question एक question exam में आते ही आता है ये हर साल पूचा जाता है इसमें देखे क्या करना है देखे ये figure पहले तो देख लीजिए ये figure आपको ध्यान में रखना है इस तरह से अगर बना हुआ है figure आपके सामने आप से पूचा के अंदर कितने triangles हैं देखे क्या होता है यहाँ पर सब प्लस कर रहे हैं 3 प्लस 3 6 6 प्लस 4 10 10 प्लस 5 15 15 प्लस 6 21 21 प्लस 7 28 28 प्लस 8 36 अब देखे आपको देखना होता है इस figure में कि यहाँ पर कितने triangles हैं देखे यहाँ पर कितने हैं 1, 2 और 3 3 triangles हैं तो यह 3 numbers ले लिए 1, 3, 6 इनको add कर दीजिए कितना हुआ हमारा 10 इसके बाद एक number नीचे से एक number छोड़ के alternate number हमें लेना होता है तो नीचे से एक number हमने 6 को छोड़ा 3 लिया तो क्या हो कि 10 प्लस 3 is equal to 13 यानि कि इसमें triangles हैं हमारे 13 और अगर आप याद कर सकते हैं तो याद कर लिजिए अगर 3 triangle आता है इस तरह का figure दिया है तो यहाँ पर triangles होते हैं 13 अब यहाँ पर कितने triangles हैं 4 1, 2, 3, 4 अब 4 है तो यहाँ पर 4 numbers ले लिजिए कितना हो जाएगा 1, 3, 6, 10 add कर दीजिए कितना हो गया 16, 19, 20 20 हो गया अब इसके बाद नीचे से एक number छोड़ के क्या करना है alternate numbers लेने एक हो गया 6 इसके बाद 1 6 plus 1 आपका कितना हो गया 20 plus 7 is equal to 27 मतलब कि यहाँ पर जो triangles है आपके यहाँ पर triangles आपके कितने है 27 अगर आप इसको learn कर सकते हैं बहुत अच्छी बात है आपको figure देखना अगर यहाँ पर 3, 3 triangle दिये हैं तो 13 आएगा 4 triangle दिये हैं तो 27 आएगा माली जिए इससे बड़ा और कूछ ले जाता है अगर वहाँ पर 5 triangles दे दी जाते हैं तो जब 5 दे दी जाएंगे 6 triangle मिल जाते हैं तो आपको 6 numbers लेने हैं यह माली जिए 5 मिल जाते हैं चलिए मैंने माला 5 मिल गए तो यह 5 numbers आपको लेने हैं 1, 3, 6, 10, 15 1, 3, 6, 10, 15 यह 5 numbers आपने ले लिए add कर दीजे 25, 31, 31 and 34, 35 कितना होगा यह? 35 इसको add कर यह कितना आएगा? 35 आएगा इसके बाद क्या करना है? नीचे से एक number छोड़ के alternate numbers 10 और 3 इसके बाद तो उपर कुछ है नहीं 1 है वो लेना नहीं एक एक number छोड़ के लेते हैं तो कितना add कर देंगे? 13 यानि कि कितना हो जाएगा? 48 अगर आप learn कर सकते हैं तो learn कर लिजे तीन वाले में कितने आएगे? 13 4 वाले में 27 5 वाले में 48 6 वाले में ऐसे ही 6 वाला कर लिजेगा या आप मुझे बताईएगा comment में 6 वाले में अगर 6 triangles दिये तब यहाँ पर कितना आएगा? और अगर last में 7 triangles मिलना है तो total triangles कितने आएगे? यह comment में आप बता दिजेगा कितना आएगा? और अब चलते हैं अपना 4th type 4th type को बहुत ध्यान से समझेगा because यह सबसे ज़्यादा important है और सबसे ज़्यादा question इसी type पे based जितने भी question दोते हैं वो इसी type पे पूछा जाते है तो चलिए देख लेते हैं 4th type क्या है? देखिए 4th type में यह आपको एक square दिया जाएगा इसको दो पार्ट में break कर दिया जाएगा इसमें आप से पूछा गया है कितने triangles हैं? ऐसे ही इसमें भी आप से पूछा गया है कितने triangles हैं? ऐसे ही इसमें भी आपसे पूछा गया है कि बताना है कितने ट्राइंगल से तो देखिए कुछ नहीं करना होता है नंबरिंग कर दीजे 1, 2, 3, 4 जो सबसे बड़ा नंबर होता है उसको 2 से मल्टिप्लाई कर दीजे यानि की 8 तो टोटल ट्राइंगल से यहाँ पर 8 यह है हमारा फोर्थ टाइप इसको बहुत ध्यान से समझेगा बहुत इंपोर्टन है यह कितने होगा है टोटल 8 अब देखिए यहाँ पर देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 को बड़े नंबर को 2 से मल्टिप्लाई कर दीजे यानि की यहाँ पर कितने ट्राइंगल से होगा हमारे 12 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यहाँ पर कितने हो जाएंगे 8 into 2 is equal to 16 सो यहाँ पर कितने ट्राइंगल्स होगा हमारे 16 ट्राइंगल्स अब देखिए क्वेस्चन आपके किस तरह के आते हैं अब मैं आपको करवाता हूँ questions यहाँ तक आपको समझ में आ गया पहले मैंने क्या बताया square बताया rectangle बताया उसके बाद triangle में आपको 4 टाइप के question बताया यह 4 टाइप था हमारा अब question जो आते हो देखिए कैसे आते है यह question आपको given है इस तरह से add कर दिये गए हैं दो squares और इसको break कर दिया गया है triangles हैं देखिए यह क्या है इसमें कितने होगे यह वाला type देखिए यह पहला यह जो पताया है 1,2,3,4 4 x 2,8 8 हिस में होगे ऐसे 8 हिस में होगे जो यह कितने होगा 8 plus 8 total triangles कितने होगा 16 इसके बाद क्या करना होता इस वाला square है इसके और इस वाले square के बीच में जो common point होते है common point क्या है एक यह और एक यह उसको भी add करना होता है plus two is equal to 18 अब यह common point है क्या यह भी देख लिजे है यह जो हम socialism इस चाहिए इंहें दो common point add किये यह क्या है यह है यह यह लिया और एक ऐसे ही उसका उल्टा यह triangle बनना एक triangle मैंने यह लिया है दो triangles होगा इसका मतलब इसमें हमने plus two add कर दिया आपको triangle count करने के जुरत नहीं सीधर जितने common point बिलते हैं उतने ही add कर दिजिए जैसे मान लिजिए यह आपको एक figure दिया गया है सेम वैसे ही question है कितने इसमें triangle होंगे फटाक से एक second में answer बताइए देखे इसमें कितने होंगे 8 इसमें कितने होंगे 8 इसमें कितने होंगे 8 इसके बाद इस वाले और इस वाले square के बीच में 2 ये common point और इस वाले और इस वाले square के बीच में 2 ये common point प्लस 8, प्लस 2, प्लस 2, कितना हो गया हमारा 24, 4, 28, यह हो गया हमारा 28, अब थोड़ा सा इसी टाइप के question को थोड़ा सा घुमा फिराग देते हैं, देखिए कैसे दिया जाता है, अब देखिए ये question आपको दिया गया, अब इसमें आपको बताना है कि इसमें कितने triangles हैं, पह ये वाला square इनके बीच में कितने common point हैं, दो, 24 प्लस 2, इसके बाद अब ये वाला square और ये वाला square इनके बीच में कितने common point हैं, एक ये और एक ये, सारे common point count करने होते हैं, ये नहीं कि आपने देखा ये वाला common है, तो इसको छोड़ दिया, ऐसा नहीं है, इस square और इस square के ब ना होता है अब हमको इसमें देखना होता है हम जो यहाँ पर triangles find कर रहा है वो क्या कर रहा है इस square और इस square के बीच में मतलब पहले तो इस square में हमने निकाला जितने बन रहा है वो निकाल लिए फिर इस square में निकाला कितने बनना है जितने बनना है वो निकाले फिर हमने क्या किया इन दोनों square के बीच में देखा कितने triangle बनना है वो निकाल लिए इसके बाद हमने क्या किया इस वाले square को count किया इस वाले को इसके अंदर देखा हमने कितने triangle है और इसके और इसके बीच में जितने triangle बनना है इसके और इसके बीच में जितने triangle बनना है फिर हमने वो count किया सो ये तो हमने count कर लिया एक-एक सब का अलग-अलग count कर लिया फिर दोनों को combine करकर के count कर लिया अब देखिए यहाँ पर है total 3 square अब हमें count करने इन तीनों square के बीच में क्या कोई triangle बन रहा है कि वो भी count करना है जी हाँ वो भी बन रहा है देख लिजे क्या बन रहा है वो एक extra triangle जो बन रहा है जो तीनों square को combine करते हुए एक 7 बन रहा है ये है वो हमारा extra triangle तो कितना answer होगा 28 plus 1 is equal to 29 28 तक तो आप असानी से find कर सकते हैं फिर आपको देखना होता है और कोई extra triangle तो नहीं बन रहा है तो ये आपको मिल गया क्या रहा answer इसका 29 अभी इसी तरह के और questions कराएंगे आपको सब समझ में आ जाएगा चलिए अब अगला question ले लेते हैं अब देखिए हमको ये question दिया गया है अब यहाँ पर हमें find करना इसमें कितने triangles है वही same concept देखिए क्या है इसमें कितने है आठ इसमें कितने है आठ इसमें कितने है आठ इसमें कितने है आठ पहले तो हमने ये find कर लिए, इसके बाद क्या करते है, जो common point है, वो count कर लिए, इसके और इसके बीच में, इसके और इसके बीच में, दो common point, एक ये, और एक ये, ऐसे ही, इस वाले और इस वाले के बीच में, एक ये, एक ये, कितने होगा आपके, चार common point होगा, अब ये अब इसके बाद हमें फाइंड करने होते हैं और कहीं कोई triangle तो नहीं चुपा है अब वो ढोड़ना होता है अभी तो जो हम find कर रहा है वो क्या कर रहा है वो सिर्फ जो हमारा एक single square है उसमें हमने find किया इसके बाद हमने जो 2 combined 2 squares हैं उसमें हमने find किया अब हमें find करना है कि 3 square के बीच में कोई triangle तो नहीं बन रहा है और total यहाँपर कितने square हैं? 4 4 square के बीच में कोई triangle तो नहीं बन रहा है यह हमने बता दिया है बचता है हमारा 3 वाला और 4 वाला बिल्कूल बन रहा है हैं कि तीनों में एक साथ triangle बन रहा है नहीं बन रहा है ये तीन एक साथ हमें combine दिये हुए एक ये एक ये और एक ये इसमें क्या करना है वही जो भी आपको पिछले question में कराया था ये दिख रहा होगा आपको ये एक triangle मिला हमें तो कितने होगा 38 प्लस 1 39 जैसे यहां मिला ऐसी इसका opposite ये ये triangle मिलेगा हमें ये कहां मिला है एक इस square को एक इस square को और एक इस square को combine करके कितने हो गए प्लस 1 40 अब हमें तीन वाले तो सारे मिल गए अब हमें डूढ़ना है चार square के बीच में कुछ बन रहा है क्या जी हां बिल्कूल बन रहा है वो भी देख लीजिए चार square के बीच में combine करके ये पूरा एक बड़ा triangle आपको मिल रहा है I hope आपको पूरा concept अब समझ में आ गया होगा कैसे किये जाते हैं questions सो answer क्या होगा 40 प्लस 1 is equal to 41 वही same कैसा भी question आ जाए पहले इस तरह के question आते हैं पहले क्या करना है single square मतलब एक square के अंदर जितने triangle बन रहा है वो ढूर लीजिए फिर दो square को combine करके कोई अंदर triangle बन रहा है वो ढूर लीजिए तीन square को combine करके कोई मिल रहा है वो ढूर लीजिए और फिर 4 square को combine करके वो डूल लेज़े आपका answer आजाएगा सो यहाँ पर कितने triangles हमारे 41 triangles यह question बहुत बार पूछा जा चुका है यह हमारा इसका answer और यही है इसको solve करने का तरीका चलिए अब कुछ और questions ले लेते हैं अब देखिए यह कैसा आता है question एक concept बिल्कुल वही से में कुछ नहीं करना है इसमें हमसे पूछा गया इसमें कितने triangles हैं यह आपको मैंने जो first type पढ़ाया था first type में आपको क्या पढ़ाया था यही पढ़ाया था 1 plus 2 कितना हो जाएगा 3 सो यहाँ पर देखिए कितने triangles हो गा हमारे 3 नीचे वाला क्या है square उसको उसके कितने 1, 2, 3 इसमें कितने triangle 5, 6, 7, 8 8 into 2 16 कितने triangle 16 4 type पढ़ाया है अब 16 इसमें 3 इसमें कितने होगा है 16 plus 3 19 अब यह आपने क्या किये हैं यह आपने separate एक-एक में count किया आपने क्या किया पहले एक triangle के अंदर count किये इसके बाद आपने square के अंदर count किये यह तो आपने कर लिये लेकिन अब हमें find करना है triangle plus square क्या इसके अंदर भी कोई triangle है वो भी हमें डूड़ना है बिलकुल है देख लिजे कौन सा है यह देखिए यह रहा आपका एक triangle अब यह क्या है square और triangle को जब combine किया तब हमें मिला एक और triangle ऐसे ही इसका just opposite सो कितने triangles होगा हमारे अभी कितने निकले थे 19 plus 2 is equal to 21 सो यहाँ पर कितने triangles है 21 triangles अब एक question आपको दे रहा हूँ बहुत important question है और यह पता निक कितनी बार हर exam में पूछा गया आप book भी देखेंगे book में भी आपको question मिलेगा इस question का answer ज़रूर post करिएगा और बताईएगा कि इसमें कितने triangles है pattern बिलकुल वही है जैसा उपर बताया है यह इसको touch कर रहा है square को ध्यान रखिएगा इसमें हमसे पूछा गया इसमें हमको बताना है कितने triangles है तो यह answers आपको comment में post करना है बस इतने ही type case में questions है मुझे लगता है आपको पूरा chapter एकदम clear हो गया होगा एक एक चीज आपको समझ में आ गया होगी अब कैसा भी question आएगा आप बहुत असानी से solve कर सकते हैं so thank you so much guys thank you for watching